हेलो दोस्तों, मेरा नाम है Rv. ये है दोस्तों रियलमी का बहुत ही कमाल का बजट स्मार्टफोन Realme 12X, जो कि आपको मिलता है सिर्फ बारह हज़ार का। लेकिन जो है दोस्तों इससे एक हज़ार सस्ता मोटो ने भी अपना स्मार्टफोन लॉन्च कर दिया, Moto G45, G पैंतालीस जो कि लॉन्च हुआ है दोस्तों ग्यारह हज़ार का। तो इस वीडियो में मैं इन दोनों में कंपैरिजन करके आपको बताऊंगा दोस्तों दोनों के अंदर आपको क्या-क्या खूबियाँ मिलती हैं, क्या-क्या कमियाँ, और आपको Realme 12X खरीदना चाहिए दोस्तों बारह हज़ार में या फिर ग्यारह हज़ार रुपये में एक हज़ार रुपये बचा के आपको मोटो का जी फोर्टी फाइव खरीदना चाहिए। तो वीडियो एंड तक जरूर देखिएगा। डिज़ाइन दोस्तों आप देख सकते हैं ट्वेल्व एक्स का कुछ इस तरीके से मिलता है। पर्पल कलर में आपको ये फ़ोन मिल जाता है, राउंड शेप में आपको कैमरे दिए गए हैं, बाकी बीच में इस तरीके से पट्टी खींची हुई मिल जाती है दोस्तों। इसके अंदर डिज़ाइन जो है प्लास्टिक के टाइप का है, लुक वाइज जो है काफ़ी बढ़िया स्मार्टफोन है। दूसरी तरफ जो है दोस्तों Moto G45 के अंदर आपको वीगन लेदर फिनिश में डिज़ाइन दिया गया है, उसके अंदर भी आपको काफ़ी बढ़िया कलर्स मिल जाते हैं, अलग अलग कलर में आपको ये फ़ोन मिल जाता है जी फोर्टी फाइव, तो आप उसको भी देख सकते हैं। उसके अंदर आपको डिज़ाइन की क्वालिटी इससे ज़्यादा बढ़िया दी गई है Realme 12x से। Realme 12x जो है दोस्तों डिज़ाइन वाइज ज़्यादा बढ़िया, मतलब देखने में ज़्यादा बढ़िया, लाइट की रिफ्लेक्शन बढ़िया मिल जाती है इसके बैक पैनल पर। और अगर आपको जो है दोस्तों डिज़ाइन की क्वालिटी बढ़िया चाहिए तो आप Moto G45 देख सकते हैं, वो आपके लिए ज़्यादा बढ़िया रहेगा डिज़ाइन की क्वालिटी में। बाकी इसके अंदर आपको दी गई है दोस्तों चार जी बी रैम, एक सौ अट्ठाईस जी बी इंटरनल स्टोरेज। दूसरी तरफ Moto G eighty five, sorry forty five के अंदर भी मतलब मोटो के बहुत सारे स्मार्टफोन्स आ गए, eighty five, sixty four, fifty four, thirty four, अब ये फोर्टी फाइव आया, पैंतालीस नंबर की बात चल रही है दोस्तों यहाँ पे। तो फोर्टी फाइव के अंदर आपको जो है दोस्तों चार जी बी रैम, एक सौ अट्ठाईस जी बी स्टोरेज मिल जाती है। तो दोनों के अंदर आपको जो है ना रैम और स्टोरेज बराबर ही मिलती है, लेकिन इस चीज़ में Moto G45 बढ़िया इस वजह से क्योंकि वो एक हज़ार रुपये से सस्ता है। ये आपको मिलता है बारह हज़ार का, वो ग्यारह हज़ार का। बाकी इसके अंदर आपको दी गई है I P S full H D plus display one twenty hertz के रिफ्रेश रेट के साथ, सिक्स पॉइंट सेवन इंचेस के आसपास इसका साइज है। रिफ्रेश रेट इसके अंदर आपको ट्वेल्व एक्स में बढ़िया मिल जाता है, साइज भी बढ़िया, क्वालिटी भी बढ़िया, डिस्प्ले की सभी चीज़ें बढ़िया मिलती हैं। लेकिन जब बात आती है दोस्तों Moto G45 की, तो उसके अंदर आपको जो डिस्प्ले मिलती है ना वो भी उसके अंदर भी I P S ही दी गई है, और जो दोस्तों डिस्प्ले में उसके अंदर भी वन ट्वेंटी हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट मिल जाता है, तो स्मूथनेस को लेकर वो भी अच्छा है, साइज भी बढ़िया है, लेकिन उसमें डिस्प्ले दी गई है एच डी प्लस। तो ये चीज़ आपको ट्वेल्व एक्स में बढ़िया मिल जाती है दोस्तों। डिस्प्ले जो है इसके अंदर आपको क्वालिटी में ज़्यादा बढ़िया दी गई है। हालांकि जो डिस्प्ले के कलर्स हैं, ब्राइटनेस है, उसके अंदर भी आपको बहुत ही कमाल के मिलेंगे, उसके अंदर भी आपको प्रॉब्लम नहीं होगी। लेकिन जो ज़्यादा बेटर है दोस्तों वो थोड़ा आपको रियलमी का ये ट्वेल्व एक्स ज़्यादा बढ़िया मिल जाता है, इसमें डिस्प्ले फुल एच डी प्लस दी गई है। अगर Moto G45 के अंदर भी डिस्प्ले फुल एच डी प्लस होती ना तो काफ़ी बढ़िया रहता, फिर तो वही बिल्कुल बेस्ट बन जाता, क्योंकि क्वालिटी भी काफ़ी बढ़िया और प्राइस भी कम। तो वो चीज़ आपको देखने को मिलती है। बाकी दोस्तों पाँच हज़ार एम एच की बैटरी इसके अंदर दी गई है, पाँच हज़ार एम एच की बैटरी आपको जी फोर्टी फाइव में मिल जाती है। तो ये चीज़ को लेकर दोनों स्मार्टफोन्स आपको सेम टाइप के मिल जाते हैं। बाकी दोस्तों बात करें कैमरे के बारे में, तो इसके अंदर आपको जो है कैमरा फिफ्टी एम पी का दिया गया है। Moto G45 के अंदर भी आपको फिफ्टी एम पी का मेन कैमरा मिलता है। कैमरे की जो परफॉर्मेंस है दोस्तों दोनों के अंदर आपको ठीक ठाक मिल जाएगी, लेकिन मुझे मोटो की कैमरे की परफॉर्मेंस फिर भी ज़्यादा बेटर लगती है रियलमी के कंपैरिजन में। बाकी साइड बाय साइड भी मैं कंपैरिजन करने की इसकी कोशिश करूंगा, तो सब्सक्राइब करके आप जरूर रखिएगा चैनल को। दो सिम कार्ड फाइव जी के आप इसमें लगा सकते हैं। फिंगरप्रिंट स्कैनर जो है दोस्तों साइड में मिलता है रियलमी के ट्वेल्व एक्स में, उसके अंदर भी साइड में ही है। इसमें भी स्टीरियो स्पीकर्स मिल जाते हैं, उसके अंदर भी आपको डॉल्बी एटमॉस का सपोर्ट मिल जाता है, तो साउंड की क्वालिटी इसमें और ज़्यादा बेटर मिल जाएगी Moto G45 फाइव में। बाकी जो है दोस्तों दो सिम कार्ड फाइव जी के इसके अंदर भी आप लगा सकते हैं Moto G45 के अंदर भी। तो ये चीज़ आपको Realme 12x के अंदर भी G45 में दोनों ही के अंदर आपको बढ़िया मिलती है। बाकी दोस्तों बात करें प्रोसेसर के बारे में, परफॉर्मेंस में कौन सा फ़ोन ज़्यादा बढ़िया है, तो इसके अंदर आपको दोस्तों दिया गया है मीडियाटेक का Dimensity sixty one hundred plus processor और Moto G45 के अंदर आपको मिल जाता है दोस्तों, उसमें दिया गया है Snapdragon six S gen three. तो परफॉर्मेंस आपको उसके अंदर और ज़्यादा बेटर मिल जाएगी इससे भी, और वो भी कम प्राइस में। जितने का ये आता है बारह हज़ार में, उसके अंदर आपको एक और वेरिएंट मिलेगा दोस्तों तेरह हज़ार का जी फोर्टी फाइव का। तेरह हज़ार में आठ एक सौ अट्ठाईस आपको मिल जाएगा, आठ जी बी रैम एक सौ अट्ठाईस जी बी स्टोरेज के साथ। तो वो तो और भी बेस्ट हो जाएगा। मतलब इससे तो एक हज़ार रुपये महंगा पड़ेगा अगर आपने आठ एक सौ अट्ठाईस खरीद लिया, चार एक सौ अट्ठाईस इससे एक हज़ार सस्ता है, तो वो आपके लिए जो है मतलब आठ एक सौ अट्ठाईस वाला वेरिएंट जो है ना eight G B RAM one twenty eight G B storage वाला वेरिएंट थर्टीन थाउजेंड का, वो तो और भी बिल्कुल बेस्ट बन जाएगा दोस्तों, आपके लिए काफ़ी बढ़िया रहेगा। तो ये सारी खूबियाँ कमियाँ आपको मिलती हैं दोनों के अंदर। Realme 12x के अंदर जो है ना दोस्तों डिस्प्ले की क्वालिटी ज़्यादा बढ़िया दी गई है, full H D plus display मिल जाती है, चीज़ इसके अंदर बढ़िया है। बाकी दोस्तों Moto G45 के अंदर जो है ना जो आपको खूबियाँ मिलती हैं वो ये मिल जाती हैं दोस्तों इसके कंपैरिजन में। एक तो उसके अंदर कैमरा जो है मुझे पर्सनली लगता है ज़्यादा बेटर ही दिया गया होगा, क्योंकि मैं साइड बाय साइड भी कंपैरिजन करने की कोशिश करूंगा, लेकिन पास्ट में भी मोटो के फ़ोन्स के कई बार कंपैरिजन हुए हैं दोस्तों, पास्ट में वीडियोस काफ़ी सारी आपने चैनल में देखी होंगी, तो उनके अंदर आपको परफॉर्मेंस मोटो के अंदर ही बढ़िया मिलती है, तो उम्मीद है उसके अंदर कैमरा आपको काफ़ी बढ़िया ही मिल जाएगा। और जो दोस्तों दूसरी चीज़ उसके अंदर आपको बैटरी अच्छी मिल जाती है, रैम और स्टोरेज इसके बराबर दी गई है, प्रोसेसर ज़्यादा बेटर मिल जाता है और जो है डिज़ाइन की क्वालिटी में वो काफ़ी अच्छा है। तो मतलब देखा जाए तो दोस्तों Realme 12x जो है डिस्प्ले के अंदर फुल एच डी प्लस display मिलती है, चीज़ बढ़िया है इसमें। और Moto G45 के अंदर आपको सारी खूबियाँ जो है क्वालिटी में बढ़िया मिल जाती है, बस डिस्प्ले एच डी प्लस है, बाकी चीज़ें क्वालिटी में उसमें भी काफ़ी बढ़िया है और प्राइसिंग भी कम ही है उसकी, और परफॉर्मेंस को लेकर तो वही और ज़्यादा बेटर ही है इससे। तो दोस्तों इन दोनों फोन्स के कंपैरिजन में मुझे Moto G45 ज़्यादा बढ़िया लग रहा है और मैं इसका कंपैरिजन करने की भी कोशिश करूंगा इसके साथ साइड बाय साइड, तो आप सब्सक्राइब करके रखिएगा। बाकी आप ज़रूर बताइएगा कि आप उसका वेट करेंगे फर्स्ट सेल का जो कि 28 तारीख के आसपास है अगस्त की लास्ट में, तो जो है दोस्तों आप उसका वेट करेंगे, उसको खरीदेंगे या फिर अभी जो है जल्दबाजी में आप इसको खरीद लेंगे। वैसे मैं आपसे ये कहूँगा थोड़ा वेट कर लीजिएगा, ज़्यादा बढ़िया रहेगा, कंपेरिजन देखने के बाद खरीद लीजिएगा अगर आपको पसंद आए वो या फिर ये, तो जो है दोस्तों ज़्यादा अच्छा रहेगा। आपको फिर भी कौन सा अच्छा लगता है कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो दोस्तों अगर आपको अच्छी लगी तो लाइक करके जरूर जाइएगा। चैनल पर आप नए हैं सब्सक्राइब नहीं कर रखा तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए ताकि नई वीडियोस आप तक पहुंचते रहें। हेल्पफुल लगी वीडियो तो अपने दोस्तों के साथ इसको शेयर कर दीजिए व्हाट्सएप और फेसबुक पर। चलिए मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।